भाई भारत और इंग्लैंड के बीच में ये जो टेस्ट सीरीज चल रही है, बिल्कुल ऐसा लग रहा है कभी हम आगे कभी हम पीछे। रांची में तो भारतीय टीम आगे हो गई और श्रृंखला पर भी कब्जा कर लिया, लेकिन अब ऐसा लगता है कि धर्मशाला मेहमानों के लिए पूरे तरीके से मेहमान नवाजी के लिए तैयार है। पिच हरी है, मौसम ठंड है वहां पर, और इन तमाम चीजों पर हम बात करेंगे। स्वागत है आपका ESPNcricinfo match day Hindi में, और हमारे साथ हमेशा की तरह मौजूद हैं the one and only Sanjay Manjrekar. बहुत बहुत स्वागत संजय भाई आपका।
Thank you, thank you Syed, thank you.
संजय भाई, धर्मशाला में ये मुकाबला, शायद गलत नहीं होगा ये कहना कि ये पूरे तरीके से अगर हम देखें तो इंग्लैंड के लिए मेहमान नवाजी का सबसे बढ़िया, जिसको कह सकते हैं कि तरीका या पिच या मौसम। भारत सोचेगा कि हम इंडिया में खेल रहे हैं या फिर हम वहां जाकर खेल रहे हैं।
देखिए, आसमान, आसमान नहीं, जो हवा होगी, जिसको हम इंग्लिश में ओवरहेड कंडीशंस कहते हैं, यानी वातावरण जो होता है वो थोड़ा इंग्लैंड जैसा होगा, लेकिन पिच जहां पर असली काम होता है, अगर वो बिल्कुल इंडियन हो तो फिर वो जो हवा जो होती है, ठंड हवा, उसका कोई असर नहीं होगा। अगर पिच टर्निंग हो तो फिर भी आ, लगेगा कि भारत में मैच हो रहा है। और धर्मशाला दिखने में तो लगता है कि स्विट्जरलैंड में है, लेकिन है भारतीय जगह, तो शायद पिच भी उसी तरह का हो, तो ज्यादा मदद ना हो शायद इंग्लैंड को। देखेंगे पिच कैसा है।
बड़ी सही बात आपने कही, और ये कुछ आंकड़े भी बताते हैं संजय भाई, क्योंकि KuldeepYadav ने यहां पर जब आखिरी बार खेला था तो चार विकेट उन्होंने हासिल किए थे इसी पिच के ऊपर में। सही है, पिच भले ही, कंडीशंस भले ही कैसी हो, लेकिन पिच क्या होती है वो इंपॉर्टेंट करेगी। लेकिन सबकी नजर होगी कि भाई इस मैच में क्या कोई चेंजेस हम देख रहे हैं। जाहिर सी चीज है, JaspritBumrah वापस जुड़ चुके हैं, RajatPatidar के लिए उतना अच्छा कुछ रहा नहीं है। तो आपको ऐसा लग रहा है कि क्या पाटीदार को एक और मौका दिया जाए या फिर देवदत्त पडिक्कल का डेब्यू इस डेब्यू सीरीज में, जहां पर सबका डेब्यू हम देखते चले आ रहे हैं, एक और डेब्यू हम पडिक्कल का भी देखेंगे धर्मशाला में संजय भाई?
देखिए, जिस तरह से सिलेक्टर्स की सोच रही है और जैसे उन्होंने प्लेयर्स का चुनाव किया है और टीम मैनेजमेंट भी जो है, राहुल द्रविड़ और rohit sharma कप्तान, जिस तरह से उनकी सोच रही है, तो लगता है कि RajatPatidar को एक और मौका मिलेगा और मिलना भी चाहिए। और कहीं ना कहीं अगर आप नसीब में बिलीव करते तो ऐसा लग रहा है कि ये जो चीजें आपके कंट्रोल के बाहर होती है, अगर वो आपके पक्ष में आ जाए तो कुछ गजब बदलाव आता है लोगों के जीवन में। तो शायद पाटीदार का ये अवसर हो जहां पर हम पाटीदार का बेस्ट परफॉर्मेंस इस सीरीज में देखेंगे, तो लगता है कि एक और मैच उनको मिलेगा। और हमेशा यही एक राय रही है और यही एक उनकी रणनीति रही है कि किसी भी युवा खिलाड़ी को अगर आप मौका दे तो एक दो मैचेस में उनको एक लंबा आप अवसर दे।
हम्म, ये बड़ी अच्छी बात है और ऐसा होना भी चाहिए कि जब आप दे रहे हैं तो एक खिलाड़ी पर भरोसा जताएं तो पूरे तरीके से जताएं। तो संजय मांजरेकर के हिसाब से प्लेइंग इलेवन में रजत पाटीदार को एक और मौका मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन अब एक बड़ा सवाल संजय भाई, आपने कहा कि भाई वहाँ पर ठंड है, मौसम पूरे तरीके से इंग्लैंड वाला है, लग रहा है कि स्विट्जरलैंड में मैच होना है, लेकिन पिच इंडियन है, पिच इंडियन है, मौसम इंग्लैंड वाला है, तो जो कॉम्बिनेशन है, क्या भारतीय टीम तीन तेज गेंदबाज सोचेगी यहाँ पे या रिस्क होगा, सेफर साइड दो तेज गेंदबाज तीन स्पिनर जो कॉम्बिनेशन चल रहा है?
एक तो हमें देखना होगा मैच के दिन कितनी ठंड है, क्या है, और सबसे महत्वपूर्ण जो चीज है कि पिच कैसा है। और ज्यादातर अगर टिपिकल जो हमारा एक टर्निंग पिच होता है भारत में, अगर उस तरह का हो, सूखा पिच, तो दो से ज्यादा सीम बॉलर्स खिलाने नहीं चाहिए, क्योंकि आपके पास तीन बहुत ही शानदार स्पिनर्स है, जाडेजा, अश्विन और KuldeepYadav. तो मैं नहीं दिखता कि अगर आ, माहौल ठंडा हो और अगर ग्रीन टॉप ना हो, यानी कि बहुत घनी वहाँ पर अगर घास ना हो, तो मुझे नहीं लगता कि कोई स्पिनर ड्रॉप होगा। तीन स्पिनर्स खेलेंगे और दो सीम बॉलर्स।
तो बिल्कुल छोटा सा सवाल आपसे कि फिर बुमराह किसकी जगह, आकाशदीप या मोहम्मद सिराज?
देखिए, रोटेशन पॉलिसी ये भी होनी चाहिए कि आप बराबर लगातार ऐसे रोटेट करते रहे प्लेयर को। तो बुमराह का रेस्ट हो गया, अभी सिराज को रेस्ट करने दीजिए, क्योंकि आकाशदीप का, का जिस तरह से डेब्यू हुआ, जिस तरह की परफॉर्मेंस उन्होंने रांची मैच में दिखाई, उसके बाद अगले मैच में उनको ड्रॉप करना मुझे नहीं लगता मुनासिब होगा, कि क्योंकि एक अच्छी शुरुआत है और फिर हमको एक अवसर मिलेगा उनको देखने के लिए कि कितने मंझे हुए ये सीम बॉलर है। मोहम्मद सिराज ने बहुत ही अपना हुनर दिखाया है, तो उनको आप रेस्ट करें। और आकाशदीप का जो फॉर्म उन्होंने पहले मैच में पकड़ा है, तो अगले मैच में, दूसरे मैच में उनको ड्रॉप करना थोड़ा सा मुझे लगता है उनके लिए ठीक नहीं होगा। और भारतीय cricket और भारतीय क्रिकेट टीम के लिए इतना बड़ा कोई ज्यादा एक कॉम्प्रोमाइज नहीं है कि आप सिराज को ना खिलाकर आकाशदीप को खिला रहे हैं। और यही, ये भी मुझे लगता है कि शायद rohit sharma और राहुल द्रविड़ भी इसी तरह सोचते होंगे।
हम्म, इंटरेस्टिंग, मजेदार रहेगा ये। और सबसे बड़ी जो चीज रहेगी संजय भाई, वो ये भी रहेगी कि एक साथ दो खिलाड़ी जब पहुँचेंगे मैदान में, एक इंग्लैंड से एक भारत से, तो दोनों ही के नाम एक के निजी कीर्तिमान रहेगा। सौ test match are Ashwin, सौ test match जॉनी बेयरस्टो। हम लोग के पिछले मैच में जॉनी बेयरस्टो के फॉर्म को लेकर यही बात कर रहे थे कि क्या बेयरस्टो की जगह बाहर बैठे खिलाड़ी आएँगे, क्या वहाँ पर लॉरेंस को जगह मिलेगी। लेकिन सौवां test match है तो जाहिर तौर पर खेलेंगे, खेल सकते हैं बेयरस्टो संजय भाई। लेकिन मैं आपसे Indian hundred player, hundred test match player के बारे में बात करना चाहूँगा, अश्विन। आहा, भले ही एक ही फाइव विकेट हॉल इस सीरीज में रहा है, लेकिन आप, मुझे याद है आपने कहा था कि भाई मैं उस पाँच विकेट को भी नहीं मानता हूँ, मेरे लिए वो जो तीन विकेट उन्होंने वाइजाग में लिया था वो शानदार था।
जी, और मेरे जो दिमाग में है, क्योंकि इतने ढेर सारे उन्होंने परफॉर्मेंसेस दिए हैं और जहां पर ऐसी परफॉर्मेंस जहां पर आप सिर्फ मैच नहीं जीतते, सीरीज जीतते हैं, तो वहां पर आ, मुझे ये कहना चाहिए जो तीन विकेट उन्होंने बहुत ही अच्छे पिच पर लिए हाल ही में, और बहुत ही एक कठिन समय था भारत के लिए, भारत थोड़ा सा दबाव में थी, वो मैच उन्होंने जिस तरह से टर्न किया, पन इंटेंडेड, जिस तरह से टर्न किया उन्होंने मैच, तो वो मेरे दिमाग में फ्रेश है। वो थोड़ा सा दर्शाता है कि किस तरह के बॉलर रविचंद्रन अश्विन है। लेकिन सबसे जो खूब खूबी जो उनमें मैं देखता हूं वो ये है कि test cricket एक तो बड़ी टेस्ट होती है, वहां पर पहुंचना या फिर test cricket खेलना, लेकिन कोई भी बंदा अगर सौ test match खेलता है तो वो बहुत ही एक स्पेशल खिलाड़ी होता है। महान खिलाड़ी सिर्फ सौ टेस्ट मैचेस खेलते हैं, क्योंकि अगर आपके पास वो जिद ना हो और वो गट्स ना हो तो इतना लंबा टेस्ट करियर आपका होता नहीं। तो ये उनको दाद देनी पड़ेगी। और जो कारीगरी उनके पास है, जो हम लगातार देखते रहे, और ये जो है ना कि हमेशा फाइट के लिए रेडी होते हैं, वो बल्लेबाजी जब करते हैं, जो बंदा अपने बॉलिंग से टीम में सेट है और टीम को जिताता है अपने बॉलिंग से, जिस तरह से या बल्लेबाजी को आते हैं और किस तरह से वो खड़े रह के कोशिश करते हैं, वो आपको थोड़ा सा बताता है कि इनका कैरेक्टर क्या है रविचंद्रन अश्विन का। तो कला के साथ सबसे बड़ी उनमें जो ताकत है वो है उनका कैरेक्टर।
हम्म, कलाकार तो हैं ही, साथ ही साथ कैरेक्टर भी है शानदार। आखिर में चलते चलते संजय भाई, इंग्लैंड की भी अगर बात हम करें, जॉनी बेस्टो का हमने जिक्र किया, सौवां test match खेल रहे हैं, कोई चेंज आप देख रहे हैं क्या इंग्लैंड के दिमाग में भी चलेगा कि एक एक्स्ट्रा पेसर के साथ उतरे? ऑलरेडी उनके पास दो पेसर हैं, अगर स्टोक्स बॉलिंग करते हैं तो तीन भी हो सकते हैं, तो क्या वो सेम टीम के साथ जाना चाहेगी?
आ, मुझे लगता है कि शायद ऑली रॉबिन्सन को फिर से नहीं लेंगे, क्योंकि बहुत ही उस पे चर्चा हुई थी, काफी आलोचना भी हुई थी उनके सिलेक्शन को लेकर। तो अगर मार्क वुड फ्रेश हो तो थोड़ा सा मजा आएगा, क्योंकि धर्मशाला में हमने देखा है कि बाउंस होता है, सूखा हो पिच या टर्न वाला पिच हो, लेकिन बाउंस तो जरूर होता है। तो शायद दो या तीन सीमर्स के साथ भी जा सकते हैं, क्योंकि ये जो तीन स्पिनर्स लेके खेल रहे हैं वो वो एक रणनीति अभी तक थोड़ा सा उनको आशा जरूर दी है, लेकिन स्कोर लाइन थ्री वन हो गई, तो कहीं ना कहीं लगता है कि रेहान अहमद अगर फिट हो तो शायद नहीं खेलेंगे, और दो स्पिनर्स और शायद तीन सीमर्स के साथ जा सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि मार्क वुड और जिमी एंडरसन खेलेंगे, क्योंकि पिच मुझे लगता है हवा ठंड होगी, लेकिन पिच एकदम क्या बोलते हैं उसमें मिर्ची होगी, थोड़ा सा लगता है मुझे, थोड़ा सा गर्म जो बैलेंस है वो करने के लिए शायद वो पिच टर्निंग पिच होगा, तो इसलिए ज्यादा कैरिड अवे इंग्लैंड नहीं होगी।
तीखी होगी, पिच भी तीखी होगी, मौसम होगा ठंड, क्या होता है वहां पर, मजेदार रहेगा समीकरण।
ठीक है।
और संजय मांजरेकर हमारे साथ जुड़े रहेंगे इस पूरे test match के दौरान भी।
<laughs>
आपसे मुलाकात होगी संजय भाई फिर जैसे ये मैच शुरू होता है उसके रिव्यू को लेकर। फिलहाल ESPNcricinfo मैच डे हिंदी में जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।